Hi guys, welcome to the channel Concept Clarity. आज का वीडियो REPRODUCTION पार्ट थ्री है, class10 की Biology CBSE की हम कवर कर रहे हैं। चलिए लेट्स बिगिन। अब आपने देखा होगा कि जैसे जब एक बच्चा एडोलसेंस के आसपास होता है, टीन एज के आसपास होता है, स्टार्ट होती है वो एज अराउंड बारह से लेके चौदह साल के आसपास की एज, ठीक है। जब बच्चा चौदह साल से ले बारह से चौदह साल की एज पे पहुंचता है तो उसकी बॉडी में चेंजेस आते हैं, ठीक है। मेन की बॉडी में भी चेंज आते हैं और विमेन की बॉडी में भी चेंज आते हैं, ठीक है। तो कैसे चेंजेस आते हैं थोड़ा सा देख, देख लेते हैं हम। मेल की बॉडी में क्या चेंज आता है, एक मेल, मेल बॉय होगा उसकी बॉडी में क्या चेंज आएगा। स्किन उसकी ऑयलर हो जाएगी, आप देखेंगे एक्ने आना स्टार्ट हो जाता है, पिंपल्स निकलना स्टार्ट हो जाते हैं, फेस पे हेयर आ जाएंगे, दाढ़ी वाड़ी आना स्टार्ट हो जाती है, शोल्डर्स की जो विथ है वो बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। आपके आर्म पिट्स में हेयर आने स्टार्ट हो जाते हैं, प्यूबिक हेयर आ जाते हैं जेनाइटल एरिया में, ये जो एरिया है यहाँ पे आपका प्यूबिक हेयर आना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। फिर आपका, आप थोड़े मस्कुलर हो जाओगे, थोड़ा मसल्स डेवलप होना स्टार्ट हो जाएंगी आपकी। और जो फीमेल <coughs> मैन का रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है जो कि पेनिस है, जहाँ से आप यूरिन करते हो, तो ये पेनिस भी आपका लंबा हो जाता है, ठीक है, लॉन्गर हो जाता है, वाइडर हो जाता है। और जो टेस्टिस हैं आपके, ठीक है, पेनिस जैसे ये है तो पेनिस के नीचे टेस्टिस होते हैं, दो में, दो टेस्टिस होते हैं मैन में, तो ये भी आपके बड़े हो जाते हैं, ठीक है। तो ये होते हैं मैन में चेंजेस, बॉडी में चेंजेस आ रहे हैं, रिप्रोडक्टिव पार्ट्स में चेंजेस आ रहे हैं। अब ऐसे ही फीमेल में भी चेंजेस आते हैं। फीमेल में बॉडी में कर्व्स आ जाएंगे, जो ब्रेस्ट पोर्शन है थोड़ा सा डेवलप हो जाएगा, इनको भी पिंपल्स आते हैं, ठीक है। आर्मपिट्स में इनके भी हेयर आएंगे। हिप्स जो होते हैं इनके, हिप जो इनकी बोन होती है फीमेल की वाइडर हो जाती है, इन जनरल भी वाइडर रहती है फीमेल की हिप बोन अगर आप मैन की हिप बोन से कंपेयर करोगे। इनको भी प्यूबिक हेयर्स आ जाते हैं, ठीक है। वेट गेन हो जाता है हिप्स पे, हिप्स पे और ब्रेस्ट पे दोनों जगह वेट गेन होता है, ठीक है। इसी की वजह से फीमेल आपको कर्वियर लगेंगी। और जो लेग्स मसल्स होती हैं इनकी वो बिगर और स्ट्रांग हो जाती है। तो ये चेंजेस आप, आप देखोगे बारह साल से लेकर चौदह साल की उम्र में आ, मेल बॉय में और फीमेल गर्ल में दोनों में आता है चेंजेस, ठीक है। तो <clears throat> ये एक, आ, इस एज पे जो चेंजेस आते हैं, ये यहाँ पे इन चेंजेस की वजह से क्या होता है, मैन और विमेन दोनों ही REPRODUCTION के लिए केपेबल हो गए हैं। इन चेंजेस का सीधा सीधा मतलब यह है कि मैन और विमेन इस टाइम पे दोनों ही REPRODUCTION के लिए केपेबल हैं। <clears throat> तो इसको हम जनरली बोला क्या जाता है, इस ये जो स्टेज अभी हिट हुई है तो इसको हम बोलते हैं, तो <clears throat> जो प्यूबर्टी है ये वो स्टेज है, ये वो चेंजेस हैं, अगर हम सिंपल उसमें डिफाइन करें तो वर्ड्स में, ये वो स्टेज है एक चाइल्ड की लाइफ में जहाँ पे उसकी बॉडी में वो चेंजेस आ गए हैं, फिजिकल चेंजेस, और इस तरह से पूरी बॉडी में चेंजेस आ जाते हैं ताकि जो बेबी है वो अब बेबी नहीं रहा, छोटा बच्चा छोटा बच्चा नहीं रहा, अब वो एक आ, REPRODUCTION के लिए केपेबल हो गया है, ठीक है, चाहे वो मैन हो चाहे वो विमेन हो, जब प्यूबर्टी हिट करते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि अब जो चाइल्ड है, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, अब वो REPRODUCTION के केपेबल है, ठीक है, सेक्सुअल REPRODUCTION के लिए केपेबल है। जनरली प्यूबर्टी से ही हमारी टीनेज स्टार्ट होती है, एडोलसेंस भी बोला जाता है इसको, तो यहीं से हमारी टीनेज स्टार्ट होती है और ये टीनेज की एज आपकी 19 के आसपास जाके ख़त्म होती है, ठीक है। तो चौ-, आप मानेंगे अराउंड 12 से लेके 14 साल का जो टाइम पीरियड है, यहाँ से लेके जो 19 तक का टाइम पीरियड है, इसको हम बोलते हैं एडोलसेंस। क्या बोलते हैं? एडोलसेंस। यहाँ पे प्यूबर्टी हिट होती है इस एज पे, और ये जो पूरा टाइम पीरियड है जो आपका टीनेज वाला है, इसको एडोलसेंस का टाइम पीरियड बोला जाता है। इसके बाद फिर आपका यहाँ पे ख़त्म हो जाता है टीनेज वाला टाइम, और फिर एक प्रॉपर आदमी एडल्ट बन जाता है, ठीक है, एडल्ट बन जाओगे आप। लेकिन <clears throat> जो REPRODUCTION वाला पार्ट है कि आप रिप्रोड्यूस करने के केपेबल हो कि नहीं, मैन और विमेन दोनों ही केस में, मेल फीमेल दोनों केस में, वो प्यूबर्टी पे ही हो जाता है, 12 से लेकर 14 साल की एज पे स्टार्ट हो जाता है। अब थोड़ा सा मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को समझते हैं, ठीक है। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में <clears throat> सबसे पहले आप देखो आपके टेस्टिस हैं, ठीक है, टेस्टिस होते हैं। टेस्टिस ये जगह है जहाँ पे आपके स्पर्म बनते हैं। आपके स्पर्म का प्रोडक्शन टेस्टिस में होता है। और जनरली टेस्टिस बॉडी के बाहर क्यों होते हैं? क्योंकि स्पर्म को बनाने के लिए ना टेम्परेचर थोड़ा सा कम चाहिए होता है। तो जैसे बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर कितना होता है? 37 डिग्री सेंटीग्रेड। लेकिन जो टेस्टिस का टेम्परेचर है वो बॉडी के टेम्परेचर से थोड़ा सा कम होता है, ठीक है। तो, अ, क्योंकि जो स्पर्म है वो बहुत ज़्यादा गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते और ज़्यादा गर्मी होगी तो वो मर जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए जो टेस्टिस हैं वो बॉडी के बाहर है ताकि टेम्परेचर कम रहे और जो स्पर्म्स हैं वो ठीक से प्रोड्यूस हो पाएँ। तो एक रीज़न तो ये है। फिर टेस्टिस, आपके दो टेस्टिस होते हैं, हमें पता है इस तरह से मेन में दो टेस्टिस होते हैं, और <clears throat> इसके अराउंड एक लेयर होती है जिसमें आपके टेस्टिस, अ, अंदर रखे होते हैं, जिसको हम बोलते हैं स्क्रोटम, ठीक है। स्क्रोटम वो ऊपर एक तरीके का पाउच सा है जिसमें आपके टेस्टिस अंदर होते हैं, ठीक है। फिर टेस्टिस से एक ट्यूब जाती है, इसको बोलते हैं वास डेफरेंस, ठीक है। तो पूरी ट्यूब ही ऐसे निकलती है। अब ये ट्यूब वो है जहाँ पे जैसे मान लो इस टेस्टिस में स्पर्म बन गया, तो स्पर्म इस ट्यूब के थ्रू निकलेगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा। फिर जब ये यहाँ पहुँचेगा आपका स्पर्म, तो स्पर्म में कुछ फ्लूइड मिल जाता है जो प्रोस्टेट ग्लैंड से निकलता है और सेमिनल वेसिकल, ठीक है, सेमिनल वेसिकल ये रहा और प्रोस्टेट ग्लैंड ये रहा। तो ये दोनों ना कुछ न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं स्पर्म को, कुछ फ्ल-, और चीज़ें प्रोवाइड करते हैं स्पर्म को, फ्लूइड प्रोवाइड करते हैं स्पर्म को। तो यहाँ पे स्पर्म के साथ मिक्सिंग होती है, ठीक है, फ्लूइड्स की और न्यूट्रिएंट्स की। फिर स्पर्म ऐसे करके यहाँ से आपका निकलता है पूरा बाहर। तो यहाँ पे जब स्पर्म के साथ फ्लूइड मिल जाता है, न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं और चीज़ें मिल जाती हैं, तो स्पर्म, स्पर्म नहीं रहता, फिर वो सीमन बन जाता है। तो आपके यहाँ से पेनिस से जो बाहर निकलता है वो होता है सीमन। सीमन के अंदर स्पर्म होते हैं, ठीक है, इसका ध्यान रखना।
तो एक तो हो गया ये, ठीक है। फिर ये देखो आप, ये यूरेथ्रा, ये ट्यूब है जो आपके पेनिस में से होकर जाती है, यहीं से आपका सीमेन निकलता है, यहीं से आपका यूरिन भी निकलता है, यूरिन भी आप यहीं से पास करते हो, ठीक है। फिर ब्लैडर होता है, ये तो इसका पार्ट नहीं बोलूँगा, रिप्रोडक्टिव सिस्टम और यूरिनरी सिस्टम का पार्ट है, बुक में बुक में दिया है तो आपको बता रहा हूँ, ठीक है। स्पर्म देख लेते हैं कैसे होते हैं। जैसे जो यहाँ पे सीमेन निकलेगा तो सीमेन में क्या होगा, सीमेन होता है, सीमेन बना किससे होता है, सीमेन के अंदर स्पर्म्स होते हैं, बहुत सारे स्पर्म्स होते हैं, मिलियंस ऑफ स्पर्म्स होते हैं, ठीक है। सीमेन के अंदर मिलियंस ऑफ स्पर्म, वो इतने छोटे होते दिखाई नहीं देंगे आपको। अब एक स्पर्म को अगर हम ले लें, स्पर्म क्या है, एक सेल ही है स्पर्म, ठीक है। तो अगर हम स्पर्म को लेंगे तो स्पर्म ऐसा होता है, आगे इसका हेड होता है, पीछे इसकी टेल होती है, पूरी टेल है इसकी, ठीक है। तो ऐसे पार्ट वार्ट याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ बताने के लिए आपको मैंने यहाँ डायग्राम में दिखाया, तो आपको कोई याद वाद करने की जरूरत नहीं है कि नया क्या है, ये सब कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। जनरली यहाँ न्यूक्लियस होता है, जो हेड होता है ना मेनली वही होता है, न्यूक्लियस होता है। न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, स्पर्म का डीएनए, ठीक है। तो स्पर्म का डीएनए यही होता है, उसके हेड में होता है। तो ये खत्म हो गया आपका मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। अब हम आते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में। तो <clears throat> फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में सबसे पहले तो देखो आप, ये यहाँ पे स्टार्टिंग हुई जैसे ये वेजाइना से, ठीक है। वेजाइना क्या है, पूरा एक कैनाल टाइप की है, ठीक है, ये रही। उसके बाद ऊपर आता है सर्विक्स, ठीक है, ये क्या है, ये आपका सर्विक्स है। जब बेबी पैदा होता है तो बेबी यहीं से निकलता है, ठीक है। ये वेजाइनल जो आपका कैनाल है यहीं से बेबी निकलता है। फिर ऊपर यहाँ पे सर्विक्स है, फिर ये पूरा यूट्रस है। यूट्रस वो एरिया है जहाँ पे जो बेबी होता है डेवलप होता है। बेबी जब मदर के वूम में रहता है तो नौ महीने के लिए रहता है, ठीक है, नौ महीने के लिए रहता है। तो नौ महीने के लिए डेवलप कहाँ होता है, वो उसी में रहता है, यूट्रस में ही रहता है, ठीक है। तो ये पोर्शन पूरा यूट्रस है। फिर यूट्रस से आगे जाती है ये ट्यूब, एक ट्यूब सी जाती है जिसको हम फेलोपियन ट्यूब बोलते हैं, ओविडक्ट भी बोला जाता है। दो नाम है इसके, आप दोनों नाम याद रखो क्योंकि एक ही चीज़ के नाम है। ये जो ट्यूब जा रही है ये पूरी आपकी ओविडक्ट है या फेलोपियन ट्यूब बोलते हैं इसे, ठीक है। फिर यहाँ पे ओवरीज हैं, ये ओवरीज लगी हैं, दो ओवरीज होती हैं। ओवरीज के अंदर एग्स होते हैं, क्या होते हैं, ओवरीज के अंदर एग्स होते हैं। और हर महीने फीमेल की बॉडी से एक सेल निकलता है, ठीक है। तो हर महीने क्या होगा, जैसे जब एक फीमेल गर्ल पैदा होती है तो उसके ओवरी में बहुत सारे सेल्स होते हैं, ठीक है, एग्स होते हैं, सॉरी। तो यहाँ पे बहुत सारे एग्स होते हैं और <clears throat> बाय बर्थ ही पैदा होते हैं उसके अंदर, ठीक है, लेकिन वो मैच्योर नहीं होते। और फिर जब फीमेल प्यूबर्टी हिट कर लेती है तो हर महीने हर महीने यहाँ से फीमेल की बॉडी में ओवरी से एक सेल रिलीज होता है, ठीक है, हर महीने एक सेल रिलीज होता है। अब होता क्या है कि जैसे कि अब मान लो यहाँ से एक एग सेल रिलीज हो गया, ये मान लो एग सेल है, जैसे मेल्स में क्या होता है स्पर्म्स होते हैं, ऐसी फीमेल में एग होता है। एग मान लो यहाँ से निकल गया, ठीक है, एग सेल यहाँ आ गया। अब मान लीजिए कि जो मेल है और फीमेल है, ठीक है, ये दोनों आपस में यूनाइट करते हैं, यानी कि इंटरकोर्स करते हैं, ठीक है, इंटरकोर्स करते हैं या बोल लीजिए सेक्स करते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, <clears throat> मेल के स्पर्म आ जाएँगे, ठीक है, मान लीजिए यहाँ मेल के स्पर्म आ गए, ठीक है, इंटरकोर्स की वजह से। फिर ये जो स्पर्म होंगे यहाँ आएँगे, अंदर आएँगे पूरा, फिर एक स्पर्म यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो एक स्पर्म जैसे यहाँ पे क्या था, ये एक्स सेल है और यहाँ पे स्पर्म है, यहाँ स्पर्म आ गया, ठीक है, इंटरकोर्स के बाद, और फिर यहाँ पे, यहाँ पे एक्स सेल है, तो एक्स सेल और स्पर्म फिर यहाँ पे क्या हो जाएँगे, मिल जाएँगे, ठीक है। जो स्पर्म होता है ना, स्पर्म एक्स सेल को फर्टिलाइज कर देता है, ठीक है। मान लीजिए ये एक्स सेल है, एक्स सेल काफ़ी बड़ा होता है इन कंपेरिजन टू स्पर्म, ठीक है, स्पर्म सेल छोटा होता है। तो ये स्पर्म है, ये इसका हेड है, ये इसकी टेल है स्पर्म की, ये एक्स सेल है। तो ये दोनों जब ये स्पर्म इसका, इसको फर्टिलाइज कर देगा तो उसका पूरा हेड इसके अंदर चला जाएगा ऐसे, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या बन जाएगा, जाइगोट, ठीक है, जाइगोट बन जाएगा। और जब ये यूनाइट होते हैं तो ये जाइगोट बन जाता है। एक बार ये जब इसको फर्टिलाइज कर देता है ना, जैसे इसको फर्टिलाइज कर दिया तो एक सेल बन गया, तो ये सेल अब लग, कैसे आगे होता कैसे डेवलपमेंट, ये जैसे मान लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे बन गया आपका, ठीक है, जाइगोट बन गया, छोटा सा एक वो बन गया, इसको स्पर्म सेल और एग सेल का यूनियन हो गया। तो अब क्या होगा, ये जो सेल बनेगा जाइगोट टाइप का, ये ना इधर आ जाता है, यहाँ पे आगे लग जाएगा, ठीक है, यहाँ पे आके अटैच हो जाएगा यूट्रस की वॉल के साथ, समझ रहे हो, ये यूट्रस है ना पूरा, ये पूरा यूट्रस है। तो जो जाइगोट होगा यूनियन के बाद, स्पर्म सेल और एग सेल का जब यूनियन हो जाएगा तो उसके बाद जो सेल होगा ना वो यहाँ पे आके आ जाएगा, इसको ब्लास्टोसिस्ट बोला जाता है एक्चुअल में, ऐसे कह सकते हो आप, ठीक है। तो ये यहाँ पे आके लग जाएगा, ऐसे इस टाइप से लग जाएगा यहाँ पे आके, ठीक है। तो यहाँ पे अटैच हो जाता है और फिर ये यहाँ पे ग्रो करता रहेगा। अब मान लीजिए कि <clears throat> इंटरकोर्स हुआ नहीं, जब इंटरकोर्स ही नहीं हुआ, सेक्स ही नहीं हुआ, तो क्या हुआ, स्पर्म्स गए नहीं अंदर। तो मान लीजिए अगर इंटरकोर्स नहीं हुआ तो उस केस में क्या हुआ, उस केस में क्या होता है, ये जो एग होता है, एग ज़्यादा सर्वाइव नहीं करता, एक दिन के आसपास ही सर्वाइव करता है। ये वाली जो लाइनिंग है, ठीक है, ये जो लाइनिंग है ना, ये बहुत मोटी होती जाती है। जो यूट्रस की लाइन है उस केस में क्या होगा, जैसे कि मान लो यूट्रस है, तो यूट्रस की जो लाइन है ना, ये बहुत ज़्यादा मोटी होती जाती है, ऐसे करके ये मोटी होती जाएगी। मैं उस केस की बता रहा हूँ आपको, अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ है, ठीक है, अगर फर्टिलाइजेशन हो गया फिर तो यहाँ पे आके ये सेल लग जाएगा, ये जो जाइगोट है, ये जो ब्लास्टोसिस्ट है, ये आके यहाँ पे लग जाएगा और फिर ये डेवलप होना शुरू हो जाएगा बच्चे की तरह, ठीक है। लेकिन मान लीजिए फर्टिलाइजेशन हुआ ही नहीं है, तो उस केस में क्या होता है, ये जो यूट्रस की जो वॉल है ये बड़ी होना स्टार्ट हो जाती है, थिक होना स्टार्ट हो जाती है। क्या हो जाएगी, थिक होना स्टार्ट हो जाती है। और जब ये थिक होना स्टार्ट हो जाएगी फिर क्या होगा, एक टाइम बाद ये, ये जो वॉल है ना, क्योंकि फर्टिलाइजेशन तो हुआ नहीं है, जो फर्टिलाइजेशन हुआ ही नहीं है तो फिर इस वॉल का कोई ज़रूरत रह नहीं जाती, तो ये पूरी जो वॉल है ये शेड हो जाती है, ठीक है, ये पूरी वॉल शेड हो जाती है, शेड हो जाती है तो ये फीमेल को ब्लीडिंग होती है, in form of bleeding shed होती है, ठीक है। तो हर महीने फीमेल को ब्लीडिंग होती है, जिसको हम बोलते हैं मेंस्ट्रुएशन, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में इसको मेंसेस भी बोला जाता है, ठीक है। तो आप पीरियड्स, अगर नॉर्मल कॉमन लैंग्वेज है पीरियड्स बोला जाता है, ठीक है, तो वो पीरियड्स क्या होते हैं, यहाँ पे जो यूट्रस की जो वॉल है ना, यूट्रस की जो लाइनिंग है वो बहुत थिक हो जाती है, फिर बाद में अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता तो यही लाइन जो है पूरी शेड हो जाती है, ठीक है, पूरी ब्रेक होके बाहर निकल जाती है ब्लड के फॉर्म में, ठीक है, इसी को पीरियड्स बोलते हैं। <clears throat> अब थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे आप समझ लो, ये देखो, ये आपको दिखाई देगा बिफोर अ पीरियड कैसे था, यहाँ पे जैसे लाइनिंग थिक होना स्टार्ट हो गई, ठीक है, लाइनिंग यहाँ पे थिक होना स्टार्ट हो गई। अगर फर्टिलाइजेशन हो जाएगा तो यहाँ पे क्या होगा, आके सेल लग जाएगा, जो जाइगोट है ब्लास्टोसिस्ट छोटा सा लग जाएगा और ये बेबी के फॉर्म में डेवलप होना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन मान लो अगर फर्टिलाइजेशन हुआ ही नहीं, इंटरकोर्स हुआ नहीं, तो फर्टिलाइजेशन हुआ ही नहीं, तो क्या होगा, प्रेगनेंसी नहीं हुई। तो अगर प्रेगनेंसी हुई नहीं तो क्या होगा, ये वाली जो पूरी लाइनिंग है, जो यूट्रस की जो मोटी हो गई थी, थिक हो गई थी, ये पूरी शेड हो जाती है ब्लीडिंग के फॉर्म में, जो मैं आपको बता रहा था, ठीक है। Lining break slowly and comes out through the vagina as blood and mucus, ठीक है, हर महीने ये होता है, इसको मेंस्ट्रुएशन बोलते हैं। तो ये अभी आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं, अगर मान लीजिए फर्टिलाइजेशन हो गया तो अब आपको पता है बात कि बेबी फिर डेवलप होना स्टार्ट हो जाता है, बेबी यूट्रस में डेवलप होता है, नौ महीने के लिए डेवलप होता है। इस पीरियड को हम पूरा बोलते हैं जेस्टेशन पीरियड, ठीक है, जेस्टेशन पीरियड होता है, टी है, तो इसको अराउंड ह्यूमंस में नाइन मंथ्स के आसपास होता है। अब बेबी को जो मदर है वो कैसे न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करती है, भाई बेबी को भी तो जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन चाहिए न्यूट और न्यूट्रिशन चाहिए, तो वो होता है प्लेसेंटा के थ्रू। तो ये प्लेसेंटा ना ऐसे इस तरह से होता है, ये पूरा प्लेसेंटा है पूरा बेबी के राउंड। इसको आप बड़ा करोगे तो यहाँ बहुत सारी ब्लड वेसल्स होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मदर और जो <clears throat> mother का जो ब्लड है वो उसमें फ्लो करता है प्लेसेंटा में, और ये बेबी को क्या प्रोवाइड करता है, ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है, न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है, और बेबी के जो वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं वो भी इसी प्लेसेंटा के थ्रू ही होते हुए बाहर आते हैं। तो आप ये देखो, एक एग्जांपल के लिए ये, ये बेबी जब पैदा हुआ तो ये प्लेसेंटा है, ठीक है, इस प्लेसेंटा के थ्रू ही ये बेबी इतना बड़ा हुआ, इसको इस प्लेसेंटा ने न्यूट्रिशन प्रोवाइड किया, ठीक है। ये अम्बिकल कॉर्ड होती है जिससे बेबी अटैच होता है मदर से, ठीक है। जब पैदा हो जाता है बच्चा तो उसको ये काट दिया जाता है इस वाली अम्बिकल कॉर्ड को, और फिर इस तरह से वापस उसको आप देखोगे या जो आपका नेवल होता है वहाँ पे अभी भी आपको वो दिखाई देगा। तो वो ये वो नेवल पे जो आपका निशान बना होता है ना, ये वही एरिया है जहाँ से आपका अम्बिकल कॉर्ड काटा जाता है। तो ये पूरा प्लेसेंटा है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं <clears throat> जैसे कि यहाँ पे अब बात होगी एसटीडी की, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज। अब क्या होता है कि बहुत चांसेस होते हैं कि अगर आप किसी ऐसे इंसान के साथ सेक्स कर रहे हो जिसको ऑलरेडी कोई प्रॉब्लम है, जैसे कोई बैक्टीरिया या उसकी बॉडी में वायरस है तो चांसेस हैं कि आपको भी वो बैक्टीरिया वायरस ट्रांसफ़र हो सकता है। ठीक है? तो अगर इस ऐसे केस में अगर बैक्टीरिया वायरस आपको ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं sexually transmitted disease short form में एसटीडी बोला जाता है। तो अब सबसे कॉमन जो एसटीडी है वो है वर्ल्ड वाइड एचआईवी ठीक है, इसको बोलते हैं ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस अब इसमें होता क्या है एचआईवी में? एचआईवी में आपका जो इम्यून सिस्टम है बहुत ज़्यादा वीक हो जाएगा। मतलब बहुत जल्दी जल्दी आप बीमार पड़ोगे। कभी कोल्ड हो जाएगा, कभी कफ हो जाएगा, कभी कुछ हो जाएगा, कुछ ना कुछ आपको लगा रहेगा पूरा टाइम ठीक है, वीक होते जाओगे आप धीमे धीमे इम्यून सिस्टम वीक हो जाएगा। अब एचआईवी वायरस आपकी बॉडी में अगर आ गया तो एकदम से डेवलप नहीं होता, ठीक है, तो थोड़ा टाइम लगता है। और जैसे ये एचआईवी वायरस है रेड कलर का, तो धीमे धीमे ये ये वायरस था, ये आ गया बॉडी में, दो साल में इतना डेवलप हुआ, चार में इतना हुआ, छः में इतना हुआ, आठ में इतना हुआ, दस में आके पूरी तरह से, पूरी तरह आपकी बॉडी पे हावी हो जाएगा। और जब ये लास्ट स्टेज में आ जाता है, जब बिल्कुल दस साल हो गए हैं, एकदम प्रोमिनेंट हो गया है, वायरस पूरी बॉडी में फैल गया है, तब हम इसको बोलते हैं एड्स। तो एड्स क्या है? एड्स एचआईवी की फाइनल स्टेज है, ठीक है, तो इसको बोलते हैं एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, ठीक है। तो एचआईवी वायरस हो सकता है बॉडी में किसी इंसान के प्रेजेंट हो, लेकिन उसको पता ही ना चले दस साल तक, क्योंकि जब एड्स हो जाएगा तब वो कंडीशन होती है कि आपका इम्यून सिस्टम बहुत ही ज़्यादा बेकार हो जाता है, ठीक है, छोटी छोटी चीज़ों से आप बीमार हो जाओगे। तो ये तो मैंने आपको बताया एड्स क्या है, एड्स वायरस के थ्रू फैलता है, ठीक है। अब कुछ बैक्टीरिया के थ्रू भी फैलते हैं। देखो आपको बीमारियां जो होती हैं जिसको हम इन्फेक्शन बोलते हैं, इन्फेक्शन या तो आपको बैक्टीरिया से होता है, ठीक है, या तो आपको इन्फेक्शन बैक्टीरिया से होगा या वायरस से होगा। तो ये एड्स की प्रॉब्लम है वायरस की, एड्स तो वायरस से होता है। अब बैक्टीरिया से क्या प्रॉब्लम हो सकती है, कौन कौन सी डिसीज हो सकती हैं सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज? एक है गोनोरिया, एक है साइफिलिस। तो ये नाम आप याद रख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बैक्टीरिया से होती है गोनोरिया और साइफिलिस। और वायरस से कौन कौन सी होती है, एक तो मैंने आपको बता दिया एड्स, एच I V AIDS, और दूसरा एक वॉट्स, ठीक है। तो ये दो, ये चार नाम याद रखना। अब जैसे बहुत बार ज़रूरी नहीं है कि आदमी अगर इंटरकोर्स कर रहा है, सेक्स कर रहा है तो वो बेबी ही करेगा, ठीक है। बहुत बार लोग, मेजोरिटी ऑफ टाइम्स लोग प्लेजर के लिए करते हैं, लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है कि अगर आप प्लेजर के लिए कर रहे हो और कंटिन्यूसली प्रेगनेंसी होती जाएगी तो बड़ी दिक्कत है, क्योंकि प्रेगनेंसी अगर आप नहीं चाहते, अगर अनवांटेड प्रेगनेंसी है तो उससे मदर की हेल्थ बहुत ख़राब होती है, फिजिकल भी और मेंटल भी, ठीक है। तो दोनों पे काफ़ी प्रेशर पड़ता है। तो अनवांटेड अगर आप चाहते हैं प्रेगनेंसी ना हो, आप चाहते हो कि सेक्स हो लेकिन प्रेगनेंसी ना हो, ठीक है, तो उसके केस के लिए कुछ मेजर्स होते हैं। वो मेजर्स क्या होते हैं, और वैसे भी आप देखिए कि वर्ल्ड वाइड पॉपुलेशन बढ़ रही है तो वहाँ पे कंट्रोल लगाना ज़रूरी है। तो उसके लिए क्या ऑप्शंस हैं? बहुत सिंपल जो सबसे ज़्यादा कॉमन यूज़ होता है वो एक तो होता है जैसे कि कॉन्ट्रासेप्टिव्स भी होते हैं, ठीक है। कॉन्ट्रासेप्टिव्स क्या होते हैं, दवाइयाँ होती हैं जिससे आपके हार्मोन का लेवल चेंज हो जाएगा। तो आप अगर आप <clears throat> सेक्स करोगे भी तो भी क्या होगा, आप कंसीव नहीं करोगे, ठीक है, आप प्रेग्नेंट नहीं होगे, क्योंकि वो कॉन्ट्रासेप्टिव दवाइयाँ क्या होती हैं, पिल्स होती हैं, ये आपके हार्मोन्स को चेंज कर देंगी, ठीक है। फिर एक डिवाइस होता है, जैसे ये डिवाइस है, इसे हम बोलते हैं copper T. Copper T device क्या होगा, ऐसे ही लग जाता है जाके, तो ये स्पर्म्स को अंदर जाने नहीं देगा, भाई आपका एग यहाँ पड़ा है, ठीक है, स्पर्म को यहीं रोक देगा, तो अंदर जा ही नहीं रहा, स्पर्म एग से मिलेगा ही नहीं, तो फर्टिलाइजेशन होगा नहीं, प्रेगनेंसी होगी नहीं, ठीक है। तो ये ऐसा डिवाइस होता है। फिर कुछ सर्जरीज भी होती हैं, जैसे कि फीमेल की फे-, फेलोपियन ट्यूब ही काट दी, मैन के केस में जैसे यहाँ से आपका जो वास डेफरेंस था उसे ही काट दिया, तो यहाँ आप ना तो एग ट्रेवल करेगा आगे, ना स्पर्म ट्रेवल करेगा, तो ये इसको बोलते हैं फीमेल स्टेरिलाइजेशन, इसे बोलते हैं मेल स्टेरिलाइजेशन। ये सर्जिकल मेथड्स हैं। अब जितने भी मोस्टली मेथड्स हैं सबके कुछ ना कुछ थोड़े बहुत साइड इफेक्ट्स हैं। तो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। बाकी जनरली जो सबसे ईजीएस्ट तरीका है, जो नॉर्मली बोला भी जाता है, सबको यूज़ करना चाहिए अगर आप चाहते हो एसटीडी से बचना, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज से बचना चाहते हो, और अगर आप चाहते हो कि आप चाहते हो कि प्रेगनेंसी नहीं हो, आप चाहते हो कि अनवांटेड प्रेगनेंसी आपको नहीं चाहिए, अभी आप चाहते हो कि आपको सिर्फ सेक्स करना है लेकिन बेबी नहीं चाहिए, तो उस केस में सबसे सेफेस्ट है कॉन्डम, ठीक है। तो ये आप यूज़ कर सकते हैं, इसमें वैसे भी यूज़ करना चाहिए क्योंकि इससे आपका एक सेफ्टी रहती है, ठीक है। सेफ्टी के लिए भी ठीक है, एसटीडी पॉइंट ऑफ व्यू से भी ठीक है, और अगर आप चाहते हैं कि प्रेगनेंसी ना हो, अनवांटेड प्रेगनेंसी आप नहीं चाहते किसी भी तरीके की, तो उस केस में कॉन्डम एक बेस्ट तरीका है, बेस्ट प्रिकॉशन है। तो गाइज ये था वीडियो, इसमें मैंने काफ़ी कवर किया ह्यूमन REPRODUCTION के बारे में, एसटीडीज़ के बारे में, और आपका जितना भी <clears throat> कैसे बेबी डेवलप होता है, प्लेसेंटा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा ये तो इसको सबके साथ शेयर ज़रूर करिएगा। Have a nice day, bye bye, take care.